नमस्कार दोस्तों, Ayurved Shala चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम उनके बारे में बात करेंगे जिनको यूरिन से संबंधित प्रॉब्लम हो जाती है, जलन रहती है, बार बार आपको यूरिन आता है या आपको किसी तरह का यूरिन में इन्फेक्शन है, तो इस चीज को कैसे आप ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में आज पूरी चर्चा करेंगे हम आपके इस विषय के बारे में। यूरिन में इन्फेक्शन के कारण जान लेते हैं। कारण इसके दो ही होते हैं, या तो आपको फंगस की प्रॉब्लम हो सकती है या बैक्टीरिया की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन्हीं दो कारण से ये हमें समस्याएं हो जाती हैं। तो संक्रमण हमारे कहाँ कहाँ किस एरिया में फैलता है वो आपको जो है मैं आपको ध्यान से बताता हूँ कहाँ कहाँ देख सकते हैं आप। ये किडनी में जो है इन्फेक्शन हो जाता है, इस कारण से हमें यूरिन से संबंधित समस्याएं हो जाती है। यूरेटर जो हमारी ये नलिकाएं दिख रही हैं इनमें संक्रमण हो जाता है, जिससे हमें समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसी के साथ ये प्रोस्टेट है, प्रोस्टेट में अगर किसी तरह का संक्रमण हो जाता है जिसे इन्फेक्शन कहते हैं, तो ये समस्याएं हमें देखने को मिल जाती हैं। और आगे ये मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन देखने को मिलता है महिला और पुरुष दोनों में, लेकिन महिलाओं में ये ज़्यादा इन्फेक्शन जब संक्रमण होता है ये ज़्यादा देखने को पाया जाता है। जब आपको यूरिन से संबंधित ये समस्याएं आ जाती हैं तो आप उनको कैसे पहचान सकते हैं, तो इसको पहचानना भी बहुत जरूरी है, जिससे आप अपने रोगों के बारे में जान सकें। इसके जो लक्षण होते हैं, सबसे पहला होता है तीव्र गंध, यानी बहुत ज्यादा बदबू आना यूरिन से, ये पहला लक्षण है जो आपको देखने को मिलेगा। मूत्र जो आपका यूरिन है उसका कलर बदल जाएगा, बहुत ज्यादा पीला या लाल रंग का आने लगेगा। पेट में दर्द होगा, पेट में दर्द होगा ज्यादा तो आपको समझ लीजिए कि बाथरूम आ रहा है और बाथरूम ना कर पाने के कारण आपको दर्द की समस्या बन जाती है। मूत्र त्यागने, जो मैं अभी आपको बता रहा था, आपको लगेगा बार बार कि हमें बाथरूम आ रहा है, यूरिन आ रहा है, लेकिन आप कर नहीं पा रहे, इस कारण से आपके पेट में दर्द बन जाता है। और अगला आपको मूत्र मार्ग जो होता है, जो हमारी मूत्र मार्ग की जो नलिकाएं होती है, उसमें लगातार आपको जलन की शिकायत बनी रहेगी। अगर आप कोई टेस्ट कराते हैं तो टेस्ट कराने में आपको देखने को पाया जाएगा कि आपके अंदर सूजन की भी समस्या है। इन्फेक्शन के कारण आपके शरीर में लगातार बुखार और हरारत की जो शिकायत है, ये समस्या बन सकती है। अगर आपको यूरिन से संबंधित जो समस्या है तो उसके लक्षण हमने आपको सारे बता दिए हैं। अब इसके कुछ घरेलू उपाय हैं जिसे आप आसानी से अपना उपचार घर में बैठकर कर सकते हैं। तो सबसे पहला आपको उपचार बताते हैं जो घर में बैठकर आप कर सकते हैं। उसमें आपको करना क्या है, शुद्ध शिलाजीत लेना है एक से दो ग्राम, और जिसको बहुत ज़्यादा समस्या है तो एक से पाँच ग्राम, यानी पाँच ग्राम की क्वांटिटी में आपको लेना है शुद्ध कपूर, जो आपको एक खाने वाला होता है। नहीं तो आप एक से दो ग्राम की क्वांटिटी में आप इसे यूज करना। इसके साथ ही आपको दस ग्राम की क्वांटिटी में धागा मिश्री पाउडर यूज करना है। इन तीनों को मिलाकर रोज आपको कम से कम एक टाइम सुबह के समय एक गिलास ताज़ा पानी के साथ इसका उपयोग करना है। इनका उपयोग करने से आपको जलन की शिकायत है वह ठीक हो जाएगी, आपको रुक रुक कर अगर पेशाब आ रहा है तो वह भी ठीक हो जाएगा। अगला उपाय उनके लिए है जिनको रुकावट की समस्या है, यानी कि बाथरूम आता नहीं है सही ढंग से खुलकर, तो उसमें आपको क्या करना है, आपको लेना है एक भाग चावल, चौदह भाग पानी में पकाएं। यानी अगर आप सौ ग्राम चावल ले रहे हैं तो एक किलो चार सौ ग्राम पानी का आपको उपयोग करना है। उसको अच्छी तरह से पका लीजिए, उसका मांड बन जाएगा। तो उस मांड को आपको रोज रोगी को खिलाना है। बाथरूम कितने ही लंबे समय से आपके शरीर में रुका हुआ है वह धीरे धीरे खुलकर बाहर निकल जाएगा। और इसका एक और सरल और आसान उपाय है, आप जो है गर्म पानी कीजिए, एक टब में भरिए और उसमें आपको कमर तक बैठना है, कमर तक बैठना है। इससे आपको क्या फायदा मिलेगा, जो भी संक्रमण है आपके गुप्तांगों में वह पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगे। स्वेलिंग की समस्या है वह ठीक हो जाएगी, दर्द की शिकायत ठीक हो जाएगी। जिनको बाथरूम रुक रुक कर आ रहा है, जलन है, तो वह समस्या ठीक हो जाएगी। इसके लिए एक सामान्य उपाय और आपको बता रहा हूं, अगर आप घर पर नहीं है, कहीं बाहर हैं, तो आप क्या कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको लेना है दूध लेना है, उसमें जो है मिश्री मिलानी है अपने स्वाद के अनुसार। एक कप दूध ले लीजिए या एक गिलास, उसमें अपने स्वाद के अनुसार धागा मिश्री मिलाना है और एक चम्मच मिलाना है देसी गाय का जो घी होता है, एक चम्मच आपको उसमें मिलाना है। और आपको ये रात को सोते वक्त आपको ये पीना है। आपको किसी भी तरह से मूत्र में जलन या रुकावट की जो शिकायत है वह ठीक हो जाएगी। और इनके साथ मैं आपको एक मुफ्त का एक ऐसा इलाज बता रहा हूं जिसे आप आसानी से कहीं भी कर सकते हैं, जिनको भी पेशाब से में जलन या रुकावट की शिकायत है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको लेने हैं मूली के पत्ते, उसका 100 मिलीलीटर की क्वांटिटी रस निकाल लेना है और इसको आपको दिन में तीन बार पीना है, सुबह, दोपहर, शाम। सुबह खाली पेट, दोपहर को खाना खाने से एक घंटा पहले और शाम को खाना खाने से आधा घंटा या एक घंटा पहले आपको तीन बार इसका उपयोग करना है। सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है, सब जगह मूली आसानी से मिल जाती है, घर में मूली आती है, पत्ते बिना बात की फेंक दिए जाते हैं। तो मूली खाइए और पत्तों का रस निकाल के पीजिए और अपने रोग को ठीक कीजिए। इस नुस्खे के साथ साथ आपको एक और आसान नुस्खा बताते हैं, उसमें आपको क्या क्या चीजें लेनी है। तो उसमें आपको लेना है पालक का रस लेना है सवा सौ एम एल, पालक का रस लीजिए सवा सौ एम एल, आपका जो ये तैयार हो जाएगा। उसमें एक नारियल पानी जो है पूरे अच्छी तरीके से मिला लीजिए।
उसे मिलाने के बाद अगर आप इसका लगातार सेवन करते हैं तो पेशाब में किसी भी तरह की कोई रुकावट है तो वह ठीक हो जाएगी। अगर आप कोई भी आयुर्वेदिक उपचार करते हैं तो उसका फायदा आपको जब ही मिलता है जब आप उसके साथ साथ परहेज का भी ध्यान रखते हैं पूरी की तरीके से। तो इस बीमारी में आपको क्या क्या परहेज करना है? परहेज में आपको क्या करना है, मांस, मच्छी, अंडे वगैरह इन चीजों का उपयोग नहीं करना है। मीठे ड्रिंक्स, किसी भी तरह के कोई भी मीठे ड्रिंक्स होते हैं जो बाजार में मिलते हैं, उनका उपयोग नहीं करना है आपको। और जो कार्बोनेटेड ड्रिंक होते हैं उनमें जैसे कोल्ड ड्रिंक और सोडा, इनका उपयोग नहीं किया जाता है। अल्कोहल को नहीं लेना है आपको, कैफीन, चाय, कॉफी आदि का उपयोग नहीं करना है। बहुत ज्यादा तली भुनी चीज और बहुत ज्यादा गर्म मसाले का उपयोग नहीं करना है आपको। अगर आप इन औषधियों के साथ अगर परहेज का पूरा पालन करते हैं तो आपको बहुत जल्दी रिजल्ट देखने को मिलते हैं। दोस्तों, हमारा वीडियो बनाने का जब भी फायदा है जब आप इस पे पूरी तरीके से ध्यान देते हैं। अब आपको करना क्या है, अगर कोई जरूरतमंद लोग हैं तो उनको वीडियो जरूर शेयर करें जिससे उनको ज्यादा से ज्यादा लाभ मिल सके। अगर आपको कोई भी अगला वीडियो बनवाना है तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपनी समस्या को रख सकते हैं। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगला वीडियो देखने के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आयुर्वेद शाला है आयुर्वेद की पाठशाला। नमस्कार।